राजेश, एक Vijaya Bank का देखें आप, क्योंकि Small Cap और Mid Cap बैंकिंग के अंदर भी अभी वैल्यूएशन काफ़ी रिच है, फ्रंट लाइन के तो रिजल्ट्स और कई चीज़ें अफेक्ट करेंगी। Vijaya Bank पे आपका व्यू क्या है? तीन साढ़े तीन परसेंट ऊपर है ये शेयर।
डिम्पी देखिए, मुझे लगता है कि Vijaya Bank में एक शॉर्ट टर्म रेजिस्टेंस यहाँ पे बनता है 52 के आसपास। हम्म। अ, अगर डिप मिले then that will be a better opportunity, लेकिन at the, at current price थोड़ा मुझे लगता है कि यहाँ पे रिस्क टू रिवॉर्ड जो है वो बायर के पक्ष में नहीं रहेगा। इनफैक्ट मैं Vijaya Bank के जगह पे बैंक ऑफ India को रिकमेंड करना चाहूँगा। देखिए बैंक ऑफ India अगर आप इसमें वीकली चार्ट देखो तो बहुत अच्छा एक टेक्निकल ब्रेकआउट आप इसे कह सकते हैं। इसका जो बेस बन रहा है बैंक ऑफ India का, but this is a positional call, जिसका जो बेस बन रहा है वो रफली बन रहा है 118 और 120 के आसपास। करंट मार्केट प्राइसेस 124, 125। हम्म। मुझे लगता है अगले एक महीने या ज़्यादा से ज़्यादा दो महीने में इसका जो टारगेट बनता है वो है 155। सो फॉर रिटेल, जो स्मॉल रिटेल जिसको इन्वेस्ट करना है, I think Bank of India looks better to me at current level.
ठीक है, बाजार रिकवरी करने की कोशिश कर रहा है। कल से और आज में एक डिवीजन आपको जो बैंक Nifty पे या फिर बैंकिंग स्टॉक्स में दिखेगा, कल कुछ फ्रंटलाइन काउंटर्स लीड कर रहे थे, जैसे कि पंजाब नेशनल बैंक, एसबीआई। आज वो बैटन जो है वो कुछ Mid Cap बैंकिंग स्टॉक्स में आ गया है, जैसे कि Dena bank, Federal Bank, Andhra bank, Union Bank, ये सब बैंक आपको हरे निशान में दिखेंगे और ना केवल हरे निशान में बल्कि परसेंटेज के लिहाज से करीब आधे से पौने एक परसेंट की बढ़त के साथ भी हैं। जब आपका बाजार कमजोर हो, लेकिन Mid Cap बैंकिंग में वैल्यूएशन और जो करेंसी का फ्लेवर है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। आशीष, क्योंकि जब करेंसी को लेकर इतनी बात हुई तो कई एक्सपर्ट्स हमने जब पूछा, उन्होंने कहा कि देखिए जो लोग पैसा कन्वर्ट करवाएंगे और डिपॉजिट करवा रहे हैं उससे होगा क्या कि आपका एग्जिट को तो कैप किया हुआ है, आप जाके कन्वर्ट करवाएंगे, बैंक में डिपॉजिट कराएंगे, होगा क्या इस बार के क्वार्टर्स के अंदर या फिर एक डेढ़ महीने के अंदर उन बैंक का कासा काफ़ी इंप्रूव हो जाएगा जिससे वो जूझ भी रहे थे। ये काफ़ी एक्सपर्ट्स से हमको सुनने को मिला। उससे बैलेंस शीट इनकी सुधर जाएगी, क्योंकि पहले भी गवर्नमेंट से कुछ एक दिक्कतें आ रही थी, ब्लैक मनी से भी इनको प्रॉब्लम हो रही थी, वो भी कब हो रही है, कासा भी बढ़ रहा है, सरकार जो स्टेप ले रही है उसका भी फायदा है। Mid Cap बैंकिंग में आपका कोई पसंदीदा शेयर है?
आई थिंक uh, इस समय जिस तरह का कल मूव था, मतलब uh, ऐसा हो रहा था कि चूज करना मुश्किल हो रहा था कि अब कौन सा बैंक लिया जाए, क्योंकि सब बैंक्स uh, अच्छे खराब बुरे जैसे भी थे एक मूवमेंट में थे।
हाँ।
तो अब, अब आज आपको शायद थोड़ा बहुत मौका मिल जाए कि आपको कुछ चुनिंदा अच्छे बैंक्स लेने का मौका मिले। So I think I would still say Bank of Baroda, SBI बहुत ही बढ़िया। आज, आज I think because of all this chaos ये हाईलाइट नहीं हो पाया। कुछ बैंकिंग स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स और आगे बढ़े हैं। मैं कुछ सुन रहा था सुबह की गवर्नमेंट की तरफ से और कुछ सब्सिडरीज को लेकर बातें आगे बढ़ी हैं। तो बैंकिंग के लिए तो एकदम दिवाली का माहौल कंटिन्यू चल रहा है मुझे लग रहा है। तो यूनियन बैंक, बैंक ऑफ बड़ौदा और SBI bank, they are no brainers. अगर आज की, किसी वजह से नीचे मैंने भाव देखे नहीं है ये बैंक्स, तो आपको जरूर एक्यूमुलेट करना चाहिए। Mid Cap में मेरे को फेडरल बैंक थोड़ा ठीक लगता है, आ, आ, लेकिन वो पीएसयू स्पेस में नहीं, लेकिन फेडरल बैंक और जेएनके बैंक हैं जिनकी बैलेंस शीट बाकी बैंक से कंपैरेटिवली अच्छी है।
ठीक है, कुछ एक और Mid Cap शेयर्स भी आपके सामने रखते हैं जहां पे एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिल रहा है। उसमें एक जीएनएफसी है, ये शेयर करीब तीन परसेंट ऊपर है। सिमी एक बार है फिलिप्स कार्बन और जीएनएफसी दोनों का स्ट्रक्चर देखेंगे। फिलिप्स कार्बन चल रहा है दो सौ चौवालीस रुपये के आसपास और जीएनएफसी है करीब दो सौ नौ रुपये के आसपास।
देखिए डिम्पी, मुझे तो ये कहना पड़ेगा कि जीएनएफसी में मैं जो करेक्शन आया है शॉर्ट टर्म में, उसके बाद तो मुझे लगता है कि यहाँ पे एक अच्छा जगह पे ये स्टॉक वापस मिल गया है जहाँ पे कोई डिलीवरी के लिए सोच सकता है। बहुत ज़्यादा करेक्शन इसमें आ गया था और ये सपोर्ट भी लिया है 89 डेमा के आसपास से, तो मुझे लगता है कि इसमें एक अच्छा बाइंग वापस देखने को मिल सकता है और इसमें मैं पोजिशनल जाने के लिए कहूँगी जीएनएफसी में। मुझे लगता है कि जो करेक्शन एक्चुअली करेक्शन से पहले इसमें रैली भी बहुत ज़बरदस्त आ गया था, तो वो बहुत कुछ हद तक नहीं, बहुत हद तक करेक्ट हो चुका है, वापस बाइंग अपॉर्चुनिटी दे रहा है। Short to medium term perspective बनाइए और इसमें एंट्री लीजिए। फिलिप्स कार्बन ठीक है, ओवरऑल स्ट्रक्चर ठीक है, टू एट्टी टू नाइन्टी का रेंज एक्सपेक्ट किया जा सकता है शॉर्ट टू मीडियम टर्म में। पर इंट्राडे के लिए मैं सिर्फ यही कहूँगी कि मुझे बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं है और मुझे नहीं लगता है कि बहुत जल्दी ये स्टॉक 265 से 275 का रेंज क्रॉस करके सस्टेन करेगा।
ठीक है, अगर आप कल से Zee Business को काफ़ी गंभीरता से सुन रहे होंगे और देख रहे होंगे, आपके सामने हमने एक बात बिल्कुल साफ रखी थी कि Nifty का स्ट्रक्चर और बैंक Nifty का स्ट्रक्चर अलग-अलग कहानी कह रहा है। सुबह भी हमने यही बात बोली और सिमी ने इसका समर्थन भी किया कि बैंकिंग स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर जो है ज़्यादा मजबूत है और बैंक Nifty अपने आप में मजबूत है। यही बड़ी वजह है कि आपको Nifty तो अभी भी लाल निशान में है, लेकिन बैंक Nifty अगर आप देखें वो रिकवर करके आ चुका है, वो हरे निशान में है, स्ट्रेंथ दिखा रहा है। पहले कुछ छोटे बैंक चले और उसके बाद अब फ्रंटलाइन बैंक्स भी धीरे-धीरे पार्टिसिपेट कर रहे हैं। स्पेशली आज एसबीआई की लीडरशिप फिर से प्रूव होगी कि क्या एसबीआई लीडरशिप फिर से ले लेता है, क्योंकि उसके आज रिजल्ट्स हैं। अगर ये रिजल्ट्स डाइजेस्ट हो जाते हैं तो नो डाउट बेहतर यहाँ पे आते हुए दिखेगी। आपके सामने बैंक Nifty का एक कंपोनेंट है, बारह शेयर हैं, उसमें से दस बढ़त में है, एडवांसेस हैं। ये बड़ा इंटरेस्टिंग डाटा आपके सामने इस समय चल रहा है कि कुल मिला के बारह बैंकों में, जो कि Nifty के कंपोनेंट्स में से एक हैं, उसमें से दस बड़े बैंक इस समय अब चल रहे हैं और बाजार को सपोर्ट कर रहे हैं। तो इंपॉर्टेंट है फार्मा के अंदर, आज सुबह भी हमने आउटलुक में भी आपके सामने बात रखी थी कि फार्मा, बैंकिंग स्टॉक्स और आपको IT, इन तीनों पे नजर रखनी होगी। यहां से कहीं ना कहीं मोमेंटम जरूर पॉजिटिव आना चाहिए।
राजेश, आईटी के अंदर अभी आप कुछ री रेट करके कोई एक दो ऐसे शेयर निकाल रहे हैं जो थोड़ा इंपॉर्टेंट है, उनको प्लस किया जा सकता है, क्योंकि गिरावट में ही ये चीज़ सोचनी चाहिए हमको कि कहाँ अच्छी चीज़ है उसको हम पिक कर लें।
डिम्पी, वैसे अगर आप देखो तो आईटी पैक ही पूरा मुझे ओवरसोल्ड लग रहा है। हालांकि जो सेंटिमेंट्स है, मैं यही कहूँगा सेंटिमेंट्स जो है वो आईटी में बहुत ख़राब है। Uh, लेकिन आप uh, इसको मैं कंपेयर करूंगा जब चाइना ने युआन डिवैल्यूएशन किया था तब सेम सेंटिमेंट्स आप देखिए Tata Motors, metal same situation था। जैसे कि अगर टाटा स्टील की बात करें तो वो 200 पे अवेलेबल हो गया था। Tata Motors went down below 300, so everyone was expecting कि यहाँ पे कुछ नहीं हो सकता और one should exit and one should get rid of this counter. लेकिन मुझे लगता है कि IT being such a strong sector, यहाँ पे देखिए हमें भी अपॉर्चुनिटी ढूंढनी पड़ेगी। मे बी यहाँ पे ठीक है, कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि स्टॉप लॉस वगैरह, लेकिन अगर उसको आप एक्यूमुलेशन पे ले लें, यानी जो बड़े इन्वेस्टर करते हैं कि उन्हें अगर पर्टिकुलर सेक्टर अच्छा लगता है तो एक चंक में कोई लेता नहीं। तो मुझे लगता है अगर आईटी में देखिए, जैसे कि Tata Elxsi is one counter which is my favourite, although it is not outperforming the market, but I am pretty sure that ये आगे चल के आउट परफॉर्म करेगा। जो 2200 2400 से करेक्ट हुआ और रफली 1100 1200 के आसपास अभी मिल रहा है। Wipro is one counter 435 के आसपास मिल रहा है। मीन्स यहाँ पे रिस्क जो है, मुझे लगता है रिस्क एकदम मिनिमल हो चुकी है। TCS, Infosys, it's a good counter, मुझे लगता है ये भी हो सकता है। लेकिन see we are trying to get park our money जहाँ पे थोड़ा बहुत वैल्यूएशन हमें रिस्क टू रिवॉर्ड के फेवर में अच्छा मिले।
ठीक है,
टीसीएस भी, इन्फोसिस भी मिल सकता है 934 के आसपास से बाइंग करके मैं भी यहाँ से हंड्रेड रुपीज मिल सकता है।
ठीक है,
लेकिन टाटा इलेक्सी की बात करें तो 1200 से लेके मेरा जो टारगेट है रफली 1700 तक का है over a period of six month.
ठीक है। आपके सारे सामने जो डाटा चल रहे हैं फटाफट आपको ये भी बता रहे हैं पूरी पिक्चर के आखिरकार मार्केट में हो क्या रहा है, चाहे फिफ्टी वीक हाई हो, चाहे Nifty के बढ़, बढ़ने वाले गिरने वाले शेयर्स हो, इस सभी के सभी के अंदर एक अच्छी मोमेंटम देखने को मिल रही है। इस बीच अगर आप कुछ एक और शेयर्स देखना चाहें तो आप real estate में अभी भी आपको आशीष कुछ वैल्यूएशन ठीक लग रही है या फिर अभी भी लगता है कि नहीं ये सेक्टर तो ऐसा है इसके लिए कुछ भी अच्छा अभी तक नहीं आएगा और आने की स्थिति में भी नहीं है अभी?
देखिए, अभी तो कुछ नहीं करना चाहिए, दूर रहना चाहिए। क्या एडजस्टमेंट्स होंगी, क्या नहीं होगा, अब ये थोड़े टाइम में समझ में आएगा। You know, मैं हम अब जो जिस ऑर्गेनाइजेशन को मैं रन करता हूँ उसमें थोड़ी बहुत प्रेजेंस real estate की भी है और पिछले कुछ दिनों से ऐसा माहौल है कि जो लॉन्चेस हैं वो डिले हुए हैं, you know, so it is clear indication कि यहाँ पर भी एडजस्टमेंट्स है और कुछ क्वार्टर्स जो आने वाले समय में है वो खराब आ सकते हैं। लेकिन जो हम बात ओवरऑल इकोनॉमी की कर रहे हैं वही बात हमको real estate की करना चाहिए। एक बहुत ही फॉर्मिडेबल पीस होता है इकोनॉमी का। अगर आप कंपेयर करें बाकी इमर्जिंग इकोनॉमी से, चाइना से, तो you know बहुत ही छोटा है हमारा यहाँ पे बिजनेस। और, और अब जो इंस्टीट्यूशनलाइज हो जाएगा, बड़े प्लेयर बचेंगे और और, और जो करेक्शन जो मार्केट चाह रही थी वो आएगी, उससे ये बिजनेस बूम हो सकता है। तो अभी तो तीन छह महीने तो डेफिनेटली तकलीफ है, कोई real estate स्टॉक आप टच मत कीजिए, लेकिन और थोड़ा टाइम गुजरने के बाद stocks like Brigade, Sobha, DLF, I think these stocks will definitely benefit, but अभी थोड़ी पेन है।
ठीक है, आज एटलस साइकिल्स भी करीब डेढ़ परसेंट ऊपर है। हमने आपको सुबह इसके बारे में बताया था कि थोड़ा यहाँ पे भी आप एक बार नज़र रख सकते हैं। ये इस समय दो परसेंट की बढ़त के साथ अभी ट्रेड कर रहा है, तीन इकहत्तर का भाव है। थोड़ी देर में आप आपके सामने सुपर शेयर भी रखेंगे, लेकिन ठीक उससे पहले अगर आप यहाँ पे कुछ एक स्थितियाँ और देखें मार्केट की, तो बैंकिंग स्टॉक्स नो डाउट ये आपको बहुत रेयर मिलेगा इस तरह का स्ट्रक्चर कि जब बैंक Nifty और बैंकिंग स्टॉक्स इस तरह की मजबूती दिखाएं। ये बड़ी वजह हो सकती है कि सरकार के फैसले में एक बड़ा रोल, एक बड़ी वैल्यूएशन शायद छुपी हुई हो सकती है। इंस्टीट्यूशन का डाटा पिछले दो दिन में सत्ताईस सौ करोड़ का सेल का है। मैं लेकिन ये उम्मीद के साथ और अपने एक्सपीरियंस के साथ बोल सकता हूं कि अब आपको इंस्टीट्यूशनल का आंकड़ा कम से कम बैंकिंग स्टॉक्स का मिलेगा। जल्दी जल्दी आपको थोड़ा डिफाइन करना पड़ेगा, लेकिन एक खरीदारी वहां पे भी जरूर होगी, क्योंकि इस जिस तरह का मोमेंटम देखने को मिल रहा है पाँच पाँच परसेंट, आठ आठ परसेंट का स्पेशली Mid Cap शेयर्स में, ये सिर्फ रिटेलर का काम नहीं है, इंस्टीट्यूशनल अप्रोच जरूर इसके साथ जुड़ी हुई है और जिसकी वजह से बाजार पूरी तरह से एक तरह का बढ़ चुका है कि Nifty की बैंक को छोड़कर कंपनियां अब अलग हैं, बैंक्स ऑल टुगेदर अलग चल रहे हैं। रिकवरी बैंक में तेजी से आ जाती है, लेकिन Nifty उसको चेज ही सिर्फ करता रह जाता है। शायद उसका बड़ा कंपोनेंट ये भी है कि बैंक के बिल्कुल उलट real estate काउंटर्स भी इस समय चल रहे हैं। आप कुछ एक और शेयर्स देखेंगे जो कि डेरिवेटिव ट्रेड से ही हैं, उनके अंदर अगर आप मजबूती के लिहाज से देखें तो आपको दिखेगा एक सन फार्मा, जिसके बारे में मनीष ने आपको ब्रोकरेज हाउसेस की रिपोर्ट बताई थी, वो छः परसेंट ऊपर आ चुका है। ये शेयर छः परसेंट इस समय ऊपर है। इसके अलावा जो शेयर और बढ़त दिखा रहे हैं उसमें एक पीएफसी है, हालांकि थोड़ा कम बढ़ रहा है, लेकिन पीएफसी का एक बार व्यू पूछ लेते हैं। सिमी, पीएफसी का स्ट्रक्चर आपको ठीक लग रहा है क्या? ये अभी तो थोड़ा बड़ा नहीं है, लेकिन एक बार ट्रेडर इसमें पोजीशन ले सकते हैं क्या?
जी बिल्कुल ले सकता है और मुझे लगता है कि बहुत मतलब टेंशन लेने का कोई ज़रूरत नहीं है। मार्केट थोड़ा सा नीचे है पर ओवरऑल जो स्थिति है मुझे लगता है कि नीचे बाइंग वापस आएगी। और स्ट्रक्चर अगर देखेंगे तो पीएफसी का काफ़ी स्ट्रांग है, थोड़ा बहुत नीचे आता है या अभी तो इनफैक्ट कल से ऊपर ही है। 121, 120 का रेंज अगर Hold करता है तो मुझे ये वापस 128, 29 तक जा, जाते हुए दिख रहा है। तो मैं लॉन्ग कॉल ही दे दी दे रही हूँ। 120 के आसपास का सपोर्ट है, वो सपोर्ट Hold करता है तो एक दो रुपया का स्टॉप लॉस के साथ 128, 29 का टारगेट लगा के इसमें एंट्री लिया जा सकता है।
ठीक है सिमी, शुक्रिया आपका बताने के लिए अलग अलग स्टॉक्स में क्या किया जाए। इंडेक्स पे आपने काफ़ी अच्छी राय दी और आपने ही ये कहा कि बैंकिंग स्टॉक्स में आप ट्रेड करेंगे तो फ़ायदा मिलेगा। नो डाउट जिन्होंने सुना होगा आपको वो उन्होंने आज बैंकिंग स्टॉक्स भी लिए होंगे और फ़ायदे में तो होंगे ही। शुक्रिया आपका समय देने के लिए।